30 अक्टूबर को धामी कैबिनेट की बैठक होने जा रही है। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी की अध्यक्षता में यह बैठक होगी। कैबिनेट की बैठक में कई महत्वपूर्ण मुद्दों पर भी चर्चा होगी और दीपावली से पहले कैबिनेट की बैठक में राज्य सरकार कई बड़े निर्णय भी ले सकती है और कई बड़ी सौगात भी दे सकती है। लेकिन सबसे बड़ी बात, ये जो तीस अक्टूबर को कैबिनेट की बैठक होने जा रही है, इसमें इन्वेस्टर समिट का मुद्दा भी बड़े स्तर पर जरूर चर्चा का विषय बनने वाला है और इसलिए ये कैबिनेट की बैठक बहुत ज्यादा अहम मानी जा रही है। नवंबर महीने से पहले 30 अक्टूबर को, यानी कि अक्टूबर के अंत में ये बैठक है और दिवाली से पहले बैठक है। कर्मचारियों को भी बहुत ज्यादा उम्मीदें होंगी और अलग-अलग वर्गों के लोगों की उम्मीदें होंगी कि दिवाली का गिफ्ट क्या मिलेगा सरकार से, अप्रत्यक्ष तौर पर भी सही। हमारे साथ नासिर हुसैन बिटोर हैं। नासिर, इन्वेस्टर समिट आ रहा है, उस पर हम लगातार चर्चा कर रहे हैं, हर दिन कर रहे हैं, क्योंकि सरकार इसमें जोरों शोरों से लगी हुई है। इस कैबिनेट की बैठक में कौन-कौन से महत्वपूर्ण विषय होंगे जो चर्चा के लिए उठेंगे और उन पर चर्चा विस्तार से होगी, और इन्वेस्टर समिट का भी मुद्दा क्या छाया रहेगा इस कैबिनेट की बैठक में भी?
तो बिल्कुल, जो 30 अक्टूबर को कैबिनेट की बहुत अहम बैठक होने वाली है, इसमें इन्वेस्टर समिट का मुद्दा बिल्कुल इस पर चर्चा होनी है, क्योंकि बहुत सारे निर्णय इन्वेस्टर समिट को लेकर के लिए जाने हैं और जो कैबिनेट में लिए जाने हैं, इसलिए ये बहुत अहम कैबिनेट इस बार बुलाई गई है। इस कैबिनेट में क्योंकि जो 25 नवंबर तक का टारगेट रखा गया है कि 25 नवंबर तक जो इन्वेस्टर समिट को लेकर के जो शहरों के कामकाज है वो पूरे कर लिए जाने हैं, क्योंकि राजधानी देहरादून में ये इन्वेस्टर समिट है तो तमाम जो औद्योगिक घराने के लोग देश और विदेशों से आएंगे, उनको ऐसा ना लगे कि Uttarakhand में विकास नहीं हो रहा। इसलिए Uttarakhand के इस विका, इन विकास कार्यों को आगे बढ़ाने के लिए लगातार जो इन्वेस्टर समिट है वो आयोजित की जा रही है। और इन्वेस्टर समिट में ये भी एक बड़ा कारण इसको माना जा सकता है कि इन्वेस्टर समिट से पहले सरकार तमाम चीजों को ठीक कर लेना चाहती है, दुरुस्त कर लेना चाहती है। इसको लेकर के Uttarakhand की राजधानी देहरादून में तमाम जगहों पर जो कामकाज होने थे उन कामकाजों को किया जा रहा है और जो अहम बैठक होने वाली है कैबिनेट की बैठक, उसमें भी ये निर्णय लेने जाने हैं कि आगे किस तरीके से कामकाज किया जाएगा और इन्वेस्टर समिट में जो लोग, जो औद्योगिक घराने आएंगे उनको कैसे सुविधाएं दें, कैसे सुरक्षा दें, जो महत्वपूर्ण निर्णय लिए जाने हैं वो भी इस कैबिनेट की अहम बैठक किए जाएंगे।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका नासिर जानकारी देने के लिए इस बैठक को लेकर। तो तीस अक्टूबर को जो बैठक होने जा रही है उससे पहले जो मुख्य एजेंडे क्या रहने वाले हैं इसकी चर्चा हमने की।